खबर रिवा से है जहां एक बार फिर अपराधियों की गुंड़ई सामने आई है इस बार बदमासों ने आमजन को नहीं बलकि पुलिस को निशाना बनाया है और चौकी के अंदर घुस कर गाली गलोज मार पीट और जान से मारने की धमकी दी है दरसल मामला से मरिया थाना चेतर के जुड़वानी चौकी का बताया जाता है जहां चौकी के अंदर बैठे चौकी प्रभारी राम सिरोमर सिंग बगेल के साथ मार पीट की घटना घटित हुई है बताया जाता है कि आरोपी चौकी के अंदर पहुचे और गाली गलोज करते हुए जान से मारने की धमकी थी घटना की जानकारी से चौकी में हडकम्प मच गया आननफानन में आसपास के लोग मौके पर पहुचे लेकिन तब तक आरोपी चौकी प्रभारी के साथ गाली गलोज कर मौके से फरार हो चुके थे घटना की जानकारी चौकी प्रभारी की द्वारस से मरिया थाना प्रभारी को दी गई लेकिन जब तक पुलिस बल पहुचा तब तक आरोपी भाग निकले थे मार पीट करने वालों की पैचान कुमरा निवासी लकी सिंग, दीपु सिंग और राजेश सिंग के रूप में हुई है जो छेतर की ही रहने वाले हैं और किसी विवात को लेकर चौकी के अंदर पहुचे थे फिलहाल पुलिस आरोपियों की खिलाब सासकी कारे में बाधा उत्पने करने के साथ अन्यधाराओं के तहत मामला पंजीब बदकर तलास सुरू कर दी है आपको बता दे कि जिले में लगातार हत्याएं चोरी, लूट, मार पीट की घटनाएं घटित हो रही हैं बदमासों के होसले इतने बुलंद हो गए हैं कि चौकी के अंदर घुसकर पुलिस कर्मी के साथ मार पीट कर दी है घटना को देखकर आप समझ सकते हैं कि जब पुलिस सुरक्षित नहीं है तो आम जन कैसे सुरक्षित रहेगा कैंसर अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आईसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करे 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662359974 या फिर संपर्क करे 86028859900 पर संपर्क करे